नमस्कार दोस्तों, प्रयास कैरियर इंस्टीट्यूट के online YouTube channel Prayas online में आपका एक बार पुनः स्वागत है। अपने टॉपिक की बात चल रही थी मैथ्स में प्रतिशत, और आज का अपना पहला क्वेश्चन है, किसी संख्या का छियासठ सही दो बटा तीन प्रतिशत बाईस प्राप्त होता है तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। देखिएगा, पिछली क्लासों में हमने बात की है कि छियासठ सही दो बटा तीन प्रतिशत है, इसका फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है वो चेक करते हैं। तो पुनः आपको याद होगा कि छियासठ सही दो बटा तीन प्रतिशत को भिन्न में अपन लिख सकते हैं दो बटे तीन। अगर ये आपको नहीं पता है तो पीछे की क्लास आप जरूर एक बार देखने की कोशिश करें। और ये जो दो बटे तीन वैल्यू प्राप्त हो रही है, इसमें दो क्या है अपना रिजल्ट है, दो क्या है रिजल्ट है, ठीक है। दो तो अपना रिजल्ट है और तीन अपनी है ओरिजिनल वैल्यू। तीन क्या है ओरिजिनल वैल्यू, या ये ओरिजिनल नंबर भी बोल सकते हो इसको, ठीक है। तो दो तो अपना रिजल्ट प्राप्त हो रहा है, तीन अपनी ओरिजिनल वैल्यू या ओरिजिनल नंबर थी, मतलब ओरिजिनल वो संख्या तीन थी जिसका छियासठ से ही दो बटा तीन प्रतिशत कितना प्राप्त हो रहा है, दो प्राप्त हो रहा है। तो मैं क्या ये बोल सकता हूं क्या कि ये जो दो रिजल्ट प्राप्त हो रहा है वही बाईस है, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूं कि ये दो ही किसके इक्वल है, बाईस के इक्वल है। तो एक बराबर कितना होगा, बाईस बट्टे दो बराबर कितना प्राप्त हुआ, ग्यारह। और हमें वह संख्या प्राप्त करनी है तो बताओ वह संख्या अपने आप में ओरिजिनल वैल्यू होगी कि नहीं होगी उस संख्या की। तो ओरिजिनल वैल्यू हमें प्राप्त करनी है तो हम कहेंगे कि तीन बराबर कितना होगा, ग्यारह इंटू तीन बराबर कितना, तैतीस। तो इस प्रकार के बहुत से क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जिसमें आपको ये फोकस करना है कि ओरिजिनल वैल्यू क्या है और रिजल्ट क्या प्राप्त हो रहा है, ठीक है। अपन वृद्धि और कमी से संबंधित क्वेश्चन भी करेंगे। तो ये क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, थर्टी थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो वह संख्या कितनी है, तैंतीस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चंस की अपन बात करते हैं और वो अगला क्वेश्चन अपना क्या है देखिएगा, किसी संख्या में उसका चौदह से दो बटा सात प्रतिशत जोड़ने पर, देखिएगा बंधु बात आई है जोड़ने की, पिछले क्वेश्चन में इसकी ओरिजिनल वैल्यू का प्रतिशत दिया था, इस बार ओरिजिनल वैल्यू में चौदह से दो बटा सात प्रतिशत जोड़ने पर पांच सौ साठ प्राप्त होता है, तो वह संख्या कितनी होगी, ठीक है। ओरिजिनल वैल्यू तो आपको पूछी है, लेकिन ओरिजिनल वैल्यू में चौदह से दो बटा सात प्रतिशत जोड़ा है, तो पुनः अपनी बात वहीं आती है कि चौदह से दो बटा सात प्रतिशत का भिन्न में वैल्यू कितना होता है, एक बटा सात। और ये जो एक बटा सात है इसमें एक तो आपके पास में क्या आया है, परिणाम आया है, एक को तो मैं बोल सकता हूं ये तो हमारे पास में परिणाम है, और हमारी मूल वैल्यू क्या थी, सात, ठीक है। तो हमारा मूल मान क्या था, सात था, ठीक है। तो इस मूल मान सात में एक जोड़ा तो हमारे पास में जो वैल्यू प्राप्त हुई वो 560 के बराबर होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं चर्चा कर लेता हूं कि मूल मान हमारा जो सात है इसमें मैंने कितना प्लस कर दिया, एक प्लस कर दिया, ठीक है। और एक प्लस किया तो वैल्यू कितनी हो गई, आठ, ठीक है। मूल वैल्यू का चौदह से दो बटा सात प्रतिशत एक आ रहा है, लेकिन मूल वैल्यू में एक जोड़ के हमें प्राप्त संख्या कितनी प्राप्त करनी है, आठ। और वो आठ किसके इक्वल है बताइएगा, पांच सौ साठ के। तो बताओ आठ पांच सौ साठ के इक्वल है तो एक किसके बराबर होगा, पांच सौ साठ में किसका डिवाइड कर दूं मैं, आठ का। और पांच सौ साठ में यदि आठ का डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आपके पास में कितनी आएगी, सत्तर, आठ सात छप्पन होता है, ठीक है। और नेक्स्ट हमें अब वैल्यू किसकी चाहिए, हमें मूल संख्या प्राप्त करनी है, वह संख्या प्राप्त करनी है तो वह संख्या मूल संख्या कितनी हो जाएगी, सात, और सात की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सत्तर इंटू सात बराबर कितना हो जाएगा, चार सौ नब्बे, ठीक है। कुल मिला के आपको फोकस कहां करना है, विस्तार से मैं एक ही क्वेश्चन में बताऊंगा, लेकिन अब अपने दूसरा क्वेश्चन चल रहा है उसमें अपन ने जोड़ने से संबंधित चर्चा करी, करी कि नहीं करी, ठीक है। तो अपने पास में रिजल्ट आया चार सौ नब्बे, ठीक है। और ये राइट आंसर कौन सा होगा, तीसरा, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन क्या आता है इसकी चर्चा करते हैं अपन। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किसी संख्या में से सैंतीस सही एक बटा दो या सैंतीस पॉइंट पांच प्रतिशत घटाने पर एक सौ पचपन प्राप्त होता है तो वह संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। ये अपना क्वेश्चन है घटाने से संबंधित। इसमें तीन ही टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, ओरिजिनल वैल्यू का रिजल्ट दे दे आपको, या फिर जोड़ने से संबंधित दे, या फिर घटाने से संबंधित, ठीक है। तीन ही चीजें आपको पूछ सकता है, विस्तार से एक क्वेश्चन में चर्चा कर लूंगा, ठीक है। तो देखिएगा सैंतीस पॉइंट पांच प्रतिशत, क्या आपको याद है कि सैंतीस पॉइंट पांच प्रतिशत का भिन्न में वैल्यू कितना होता है? मैं आपसे चर्चा करना चाहूंगा कि मैंने आपको बताया था कि एक बटे आठ को यदि अपन प्रतिशत में लिखेंगे तो आएगा हमारे पास में साढ़े बारह प्रतिशत आएगा कि नहीं आएगा, ठीक है। और एक बटे आठ का प्रतिशत में वैल्यू साढ़े बारह प्रतिशत है, तो इसका यदि मैं तिगुना करूं, थ्री टाइम्स करूं, ठीक है, तो एक बटे आठ का तीन गुणा करोगे तो साढ़े बारह का भी कितना गुणा करना पड़ेगा, तीन गुणा करना पड़ेगा। और अपन तीन गुणा जैसे ही करेंगे इसका बारह का तीन गुणा कितना होगा बताओ, छत्तीस, और एक बटा दो का तीन गुणा होता है तीन बटा दो। क्योंकि आप एक बात और जानते हैं, छत्तीस से ही तीन बटा दो, तीन में दो का डिवाइड करोगे तो एक बार पूरा पूरा जाएगा, और वो एक इधर ट्रांसफर कर देते हैं अपन, प्लस एक कर देंगे तो ये आ जाएगा सैंतीस से ही एक बटा दो। इसी को अपन लिख सकते हैं दशमलव भिन्न में सैंतीस पॉइंट पांच, और ये सब जगह क्या था, प्रतिशत था, ठीक है। तो आप जानते हैं कि सैंतीस पॉइंट पांच प्रतिशत का भिन्न में मान होता है तीन बटा आठ, ठीक है। और तीन बटा आठ जो मान आया इसके थ्रू अपन बात कर लेते हैं, इसमें तीन तो आपका क्या है, रिजल्ट है, परिणाम है, ठीक है। तीन तो क्या है, रिजल्ट है, ठीक है। और आठ क्या है आपकी ओरिजिनल वैल्यू है, आठ क्या है, ओरिजिनल वैल्यू है, ठीक है। और ओरिजिनल वैल्यू बोल सकते हो या फिर इसको ओरिजिनल नंबर संख्या बोल सकते हो, ठीक है। अब बताइएगा आठ में तीन जुड़ा है या आठ पर तीन की चर्चा हुई है या आठ में से तीन घटेगा, क्योंकि यहां पे वर्ड क्या लिखा हुआ है, घटाने पर, ठीक है। तो मैं चर्चा कर लेता हूं, यदि आठ में से तीन इस बार मैं घटाऊंगा, आठ में से तीन माइनस थ्री करूंगा तो बताओ कितना वैल्यू बचेगा मेरे पास में, पांच आएगा। आठ में से जैसे ही तीन घटाऊंगा मेरे पास में पांच आया, और इस पांच की वैल्यू किसके बराबर दे रखी है क्वेश्चन में, एक सौ पचपन प्राप्त होता है, तो एक सौ पचपन के इक्वल कर दो आप, ठीक है। आपको बढ़ाने को कहे तो जोड़ के इक्वल कर दो, घटाने को कहे तो घटाकर इक्वल कर दो, और रिजल्ट ही वैल्यू दे देता है तो उसके बराबर कर दो आप रिजल्ट के, ठीक है। तो पांच बराबर एक सौ पचपन है तो एक बराबर कितना होगा, पांच से डिवाइड करोगे कितना आएगा, इकतीस आएगा, ठीक है। अब देखिएगा हमें क्या चाहिए, वह संख्या ही प्राप्त करनी है, तो वह संख्या मतलब कौन सी वैल्यू, उसकी ओरिजिनल वैल्यू प्राप्त करनी है। तो ओरिजिनल वैल्यू किसके इक्वल रिजल्ट निकाल लेंगे अपन, आठ के इक्वल निकाल लेंगे। तो आठ बराबर कितना होगा, इकतीस इंटू आठ बराबर कितना होगा, दो सौ अड़तालीस आ जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, दो सौ अड़तालीस, ठीक है। तो ये आपके तीन क्वेश्चन हो गए। अगला क्वेश्चन अपना क्या रहेगा, इक्कीस सौ साठ का छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत कितना होगा। अब ये क्वेश्चन डायरेक्ट आपको इक्कीस सौ साठ का छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत पूछ रहा है। ये फिर सिंपल क्वेश्चन है। अब तक अपन ने तीन क्वेश्चन किए हैं, उनका बेसिक बेसिक सार क्या है वो आप एक बार समझ सकते हो। और उस सार की मैं यदि चर्चा करूं तो उसके बारे में बता दूं आपको कि आपको सिर्फ एक ही बात ध्यान रखनी है। वो क्या रखनी है, आपको जैसे जनरली बोल दे कि ग्यारह से ही एक बटा नौ प्रतिशत, ठीक है, किसी संख्या का ग्यारह से ही एक बटा नौ प्रतिशत, इसको अपन भिन्न में बोलते हैं एक बटा नौ, ठीक है। एक तो यहां पे आपके पास में क्या प्राप्त होता है, परिणाम या रिजल्ट, क्या आता है, रिजल्ट आता है एक तो, ठीक है। और ये नौ अपने आप पास में क्या है, ओरिजिनल वैल्यू, नौ क्या है, ओरिजिनल वैल्यू है, ठीक है। और नो ओरिजिनल वैल्यू है तो ओरिजिनल वैल्यू पर या तो रिजल्ट की बात कर दे, तो रिजल्ट की बात करेगा तो अपन यहां से डायरेक्ट कहेंगे कि ये रेशियो हो जाएगा नौ अनुपात एक, क्या होगा, नौ अनुपात एक, ठीक है। इस एक के इक्वल आप कुछ भी कर सकते हो अगर आपको इस टाइप का क्वेश्चन पूछे तो, ठीक है। या फिर नौ पर एक की वृद्धि बोल दे, नौ पर एक की क्या बोल दे, वृद्धि बोल दे, जोड़ने पर बोल दे, तो नौ अनुपात कितना हो जाएगा, दस, जैसा कि अपन ने पिछले से पिछले क्वेश्चन में किया था। और या फिर आपको नौ पर एक की क्या बोल दे, कमी बोल दे, नौ पर एक की क्या बोल दे, कमी बोल दे, तो नौ अनुपात कितना हो जाएगा, आठ। तो ये आपको तीन रेशियो ध्यान रखने होते हैं, कमी, वृद्धि और ओरिजिनल वैल्यू से संबंधित, ठीक है, ओके।
नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन की। तो ये तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है मेरे के हिसाब से। देखिएगा 2160 का छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत कितना होगा? तो मैं कहूं कि 2160 का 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 मतलब मैथ्स में क्या होता है, गुणा, या ओप भी लिखा हुआ हो सकता है इंग्लिश में यहाँ पे, छह से ही दो बटे दो बटे तीन प्रतिशत। जनरली क्या होता है, जनरली हमारे पास में ये सिचुएशन क्रिएट हो जाती है कि हमें इस फ्रैक्शन का प्रतिशत में वैल्यू, सॉरी ये प्रतिशत में वैल्यू दे रखा है, इसका फ्रैक्शन में वैल्यू नहीं पता होता। नहीं पता होता तो आपको इसको दोबारा लर्न करना पड़ता है, और दोबारा कैसे इसको लर्न करोगे मैं एक बार दोबारा आपके लिए बता देता हूं। देखिएगा हमारे पास में फ्रैक्शन है छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत, छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत। ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपको प्रतिशत से फ्रैक्शन में वैल्यू नहीं पता है, ठीक है। तो देखिएगा सबसे पहले मैं इस फ्रैक्शन को सोल्व करता हूं। छह तीन अट्ठारह और दो कितना हो जाता है बताइएगा, बीस बट्टे कितना, तीन। अभी तक हमारे पास में प्रतिशत का सिंबल है, प्रतिशत का सिंबल नहीं हटा है, और अगर प्रतिशत का सिंबल आपको हटाना है तो बट्टे आपको क्या लगाना पड़ेगा, सौ लगाना पड़ेगा। तो बीस बट्टे सौ को तीन से गुणा करोगे कितना आ जाएगा, तीन सौ। जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर दूं, दो का भाग तीस में पंद्रह बार, तो हमारे पास में मूलतः ये फ्रैक्शन निकल कर आ गई एक बट्टा पंद्रह। एक बट्टा पंद्रह जो फ्रैक्शन निकल कर आई है आपके पास में, वो कौन से प्रतिशत वाली भिन्न का मान आया है, छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत। तो अगर आपको डायरेक्ट याद है कि छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत का वैल्यू भिन्न में एक बटा पंद्रह होता है, तो आप डायरेक्ट इसको रख सकते हो, और डायरेक्ट रखोगे तो आपको 2160 का कितना निकालना पड़ेगा, एक बटा पंद्रह। अब आपको पता है पंद्रह से इसको 2160 को क्या करना है, डिवाइड करना है। 2160 को 15 से डिवाइड करना है, तो बताओ 15 का भाग 21 में कितनी बार गया, एक बार। शेषफल कितना बचा, छह, और छह में छह और उतारोगे छियासठ, पंद्रह चौके साठ हो गया, ठीक है। इसके बाद में आपके पास में छह और बचा और पंद्रह चार है साठ, जीरो उतार लिया आपने, तो इसका वैल्यू कितना आ गया, एक सौ चौवालीस। इस क्वेश्चन का आपको टारगेट यही लेना था कि इस क्वेश्चन के थ्रू आप इस प्रतिशत भिन्न को फ्रैक्शन भिन्न में, सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन के बारे में ध्यान रखना। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन क्या रहेगा देखिएगा, चर्चा करते हैं। सिंपल क्वेश्चन है, देखिएगा क्वेश्चन अपना क्या कहना चाह रहा है, सत्तर के पांचवें का छह गुणा, सत्तर के पांचवें का छह गुणा एक सौ बारह के सातवें के पांच गुणा से कितना प्रतिशत अधिक है। देखिएगा इस इसके बारे में भी अपन चर्चा करते हैं क्या कहना चाह रहा है। सबसे पहले मैं चर्चा कर लेता हूं सत्तर के पांचवें का छह गुणा कितना होता है। सत्तर का पांचवां फिफ्थ पार्ट, सत्तर का पांचवां पार्ट कितना हो जाएगा, सत्तर बट्टे कितना, पांच। और फिर आपके पास में वर्ड क्या दिया हुआ है, का, का कितना गुणा, छह गुणा, तो इंटू आपको क्या करना पड़ेगा, छह। और पांच का भाग आप सत्तर में दोगे कितनी बार गया, चौदह बार, और चौदह को छह से गुणा करोगे छह चार चौबीस और छह और दो कितना आठ, कितना आया रिजल्ट आपके पास में चौरासी। ठीक है, तो एक बार के लिए मैं क्या सत्तर के पांचवें का छह गुणा चौरासी बोल सकता हूं? बिल्कुल बोल सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट कोमा लगा के आपको बोल रहा है 112 के सातवें का पांच गुणा, तो मैं इसको भी एक वैल्यू के रूप में पढ़ना चाहता हूं, वो क्या आएगा तो बताइएगा। 112 के सातवें, 112 बट्टे कितना सात, इंटू क्या करना पड़ेगा आपको, पांच करना पड़ेगा। तो बताइएगा 112 में सात का भाग दोगे, 11 में सात का भाग कितनी बार पूरा पूरा गया, एक बार, बचा कितना चार, और दो उतारा तो बयालीस में सात छह बयालीस, और सोलह पांच कितना हो जाएगा अस्सी। तो क्या मैं इसको ऐसे रीड कर सकता हूं क्या? इसमें ऐसा कहा है क्या आपको कि सत्तर के पांचवें का छह गुणा it means चौरासी, एक सौ बारह के सातवें का पांच गुण छह गुण सॉरी पांच गुणा मतलब अस्सी, चौरासी अस्सी से कितना प्रतिशत अधिक है? किसके बारे में पूछना चाह रहा है ये? ये पूछना चाह रहा है 84 के बारे में। ये किसके रेफरेंस के अकॉर्डिंग पूछना चाह रहा है? 80 के रेफरेंस के अकॉर्डिंग पूछना चाह रहा है कि 80 के करस्पॉन्डिंग चौरासी कितना अधिक है या कम है। तो अधिक दिख रहा है आपको, कितना अधिक दिख रहा है बताओ भाई मुझे। अधिक दिख रहा है मुझे कितना, चार। कितना अधिक दिख रहा है, चार अधिक दिख रहा है। और मुझे प्रतिशत निकालना है, क्या निकालना है मुझे, प्रतिशत निकालना है। किसका, अधिक का प्रतिशत निकालना है। तो अधिक कितना है बताओ, चार। अधिक कितना है, चार। किस पर अधिक है? देखो मन में क्वेश्चन पूछो आप, 84 पे चार अधिक होता तो कितना होता, 88 होता। लेकिन मैं करूं कि 80 पे चार अधिक, 80 पे चार ज्यादा, इसका मतलब सही है चौरासी है, 80 पे चार ज्यादा। तो 80 के रेस्पेक्टिवली पूछ रहा है। प्रतिशत का सूत्र लिखा था तो अपन ने एक बात लिखी थी, जिसका प्रतिशत निकालना होता है वो ऊपर होता है। प्रतिशत हमें किसका निकालना होता है, अधिक का। यहाँ पे तो चार को ऊपर लिखा, 80 पे और इंटू क्या कर दो, 100 कर दो। ठीक है, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया। चार का भाग आठ में कितनी बार, दो बार, और दो से यदि आप डिवाइड करोगे दस को उधर तो वैल्यू कितनी आएगी, पांच प्रतिशत। तो अपन ने वैल्यू इसकी क्या निकाल दी, पांच प्रतिशत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, पांच प्रतिशत होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चर्चा करते हैं अपन। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि किसी संख्या के बहत्तर प्रतिशत और अड़तालीस प्रतिशत का अंतर बारह सौ है तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। देखिएगा, किसी संख्या का बहत्तर प्रतिशत और अड़तालीस प्रतिशत का अंतर, अंतर हमेशा पॉजिटिव होता है, नेगेटिव नहीं होता। ठीक है, अंतर हमेशा मोड में लिया जाता है, पॉजिटिव आता है। तो ये मत समझिएगा आपकी बहत्तर प्रतिशत और अड़तालीस प्रतिशत निकालोगे तो अंतर जो आएगा वो नेगेटिव वगैरह वगैरह नहीं, कुछ ऐसा नहीं होगा। ठीक है, तो किसी संख्या, तो वो संख्या आपके पास में कितनी ले सकता हूं मैं, अक्स ले सकता हूं। ठीक है, वह संख्या मैं आपके पास में अक्स ले सकता हूं। तो माना किसी संख्या के बारे में पूछा तो वह संख्या मैंने क्या ले ली, अक्स ले ली। ठीक है, तो अक्स का मैं कितना प्रतिशत निकाल दूं, बहत्तर प्रतिशत निकाल दूं। लो साहब, माइनस उसका ही 48 प्रतिशत है, तो उसी संख्या का 48 प्रतिशत, तो अक्स का ही मुझे कितना प्रतिशत निकालना है, 48 प्रतिशत, और जो रिजल्ट आएगा वो किसके बराबर है, 1200 के बराबर, ठीक है। और यहां से आप क्या निकाल सकते हो, अक्स निकाल सकते हो, ठीक है। और यहां से जैसे ही आप अक्स निकालोगे आपके पास में रिजल्ट आ जाएगा, वह संख्या आ जाएगी, ठीक है। लेकिन देखिएगा इसका डायरेक्ट तरीका क्या है, तो मैं चर्चा कर लेता हूं किसी संख्या का बेहतर प्रतिशत और उसी संख्या का 48 प्रतिशत का अंतर 1200 है, तो एक बार छोड़िएगा, किसी संख्या का बहत्तर प्रतिशत और 48 प्रतिशत निकालोगे तो उनका अंतर कितना आएगा, उनका अंतर इन दोनों के अंतर के बराबर आएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि अक्स यहां से क्या ले सकते हो आप, कॉमन ले सकते हो, और बहत्तर प्रतिशत में से 48 प्रतिशत घटाओगे आपके पास में वैल्यू क्या बचेगी, चौबीस प्रतिशत बचेगी। बहत्तर में से 48 प्रतिशत घटाओगे तो इन दोनों का अंतर कितना आया, चौबीस प्रतिशत। तो इस क्वेश्चन को मैं डायरेक्ट भी कर सकता हूं, कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं? डायरेक्ट इस क्वेश्चन को आपको करना है तो कैसे सोल्व कर सकते हो इसको कि बहत्तर प्रतिशत और अड़तालीस प्रतिशत का अंतर कितना, चौबीस। तो हमने लिखा चौबीस प्रतिशत बराबर कितना है, बारह सौ। उस संख्या का चौबीस प्रतिशत बारह सौ को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो बताओ उसी संख्या का एक प्रतिशत किसको रिप्रेजेंट करेगा, बारह सौ बट्टे कितना, चौबीस। और हमें वह संख्या चाहिए तो कोई भी संख्या अपने आप में, स्वयं अपने आप में कितना परसेंट होती है, सौ परसेंट होती है। कोई भी संख्या अपने आप में कितना परसेंट होती है, सौ परसेंट होती है। तो हमें तो वह संख्या निकालनी है, तो हम सौ परसेंट की वैल्यू यहां से निकाल लेंगे। तो बताओ सौ परसेंट बराबर कितना आएगा, बारह सौ बट्टे चौबीस इंटू कितना, सौ। बताइएगा चौबीस का भाग एक सौ बीस में कितनी बार, पांच बार, और पांच के आगे तीन जीरो लगाओगे तो वह संख्या कितनी आ जाएगी आपके पास में, पांच हजार आ जाएगी, जो कि राइट आंसर कौन सा है, तीसरा, ठीक है। समझ गए होंगे इस क्वेश्चन का बेसिक तो यह है कि माना वह संख्या अक्स है, उसका बेहतर प्रतिशत और उसका 48 प्रतिशत, दोनों का अंतर हमने लिया 1200, और यहां से अक्स निकाल सकते हो, आपको एज it is value पांच हजार आनी है आपके, ठीक, ठीक है। और इसका डायरेक्ट तरीका यह है कि 24 परसेंट बराबर इतना और एक परसेंट बराबर इतना, और वह संख्या ही निकालनी है तो हमने 100 परसेंट निकाल दिया। बताओ आपको यह कह देता कि यहां पे वह संख्या की बजाय ऐसे कहता कि इस संख्या का 10 प्रतिशत कितना होगा, यहां पे क्या पूछ लेता, उसका 10 प्रतिशत कितना होगा, उसका दस प्रतिशत कितना होगा, ठीक है। तो बताइएगा आप यहां पे कितना प्रतिशत की वैल्यू निकालते, सौ परसेंट की बजाय यहां पे कितने परसेंट की वैल्यू निकालते, दस परसेंट। तो गुणा किससे करना पड़ता, दस से करना पड़ता। कह देता उस संख्या का पचास प्रतिशत कितना होता, तो गुणा क्या कर देते पचास, और कह देता उस संख्या का दो सौ प्रतिशत कितना होता तो दो सौ से मल्टीप्लाई कर देते। चूंकि हमें यहाँ पे वह संख्या पूछी है तो हमने सौ से गुणा किया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए क्या है देखिएगा, <coughs> हाँ जी, दो क्विंटल 2.5 किलोग्राम का कितना प्रतिशत है? क्या पूछ रहा है? दो क्विंटल 2.5 किलोग्राम का कितना प्रतिशत है? देखो पटवार की पिछली भर्ती में ये क्वेश्चन आ भी चुका है, इस टाइप का ये एज it is नहीं था क्वेश्चन, ठीक है, एक प्रतिशत में ही वैल्यू पूछी थी, ठीक है, आपके आगे देखने को भी मिलेंगे आपको। तो प्रतिशत का जनरली मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, आप बताइएगा प्रतिशत का फॉर्मूला क्या था आपका? प्रतिशत का सूत्र सिंपल यही था, आपको बस ये याद रखना है जिसका प्रतिशत निकालोगे वो ऊपर और जिसके आधार पर निकालोगे वो नीचे, और इनटू क्या कर देना है 100। इसका बेसिक मैंने आपको समझाया था कि गुणा 100 ही क्यों करते हैं, ठीक है। हाँ जी, मुझे प्रतिशत किसका निकालना है? दो क्विंटल का निकालना है, क्योंकि इसमें एज it is बोल रहा है ये कि दो क्विंटल 2.5 किलोग्राम का कितना प्रतिशत है, ठीक है। तो किसका पूछ रहा है ये? का का मतलब यहां इसका प्रतिशत नहीं पूछ रहा है, ये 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 कहना चाह रहा है कि दो क्विंटल 2.5 किलोग्राम के लिए कितना प्रतिशत है। तो पूछना अगला ये चाह रहा है कि वो दो क्विंटल, तो मैं ऊपर लिख लेता हूं दो क्विंटल, ठीक है, और किसके करस्पॉन्डिंग पूछना चाह रहा है? 2.5 किलोग्राम के। किसके करस्पॉन्डिंग? 2.5 किलोग्राम के पूछना चाह रहा है। प्रतिशत बनाने के लिए किससे गुणा करना पड़ेगा? 100 से, और 100 पर निकालते हैं तो इसका एक सिंबल चलता है ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट मैं बात करना चाहता हूं ऊपर नीचे ये रेशियो है, और रेशियो में आपको पता होना चाहिए कि रेशियो राशियों का जो अनुपात होता है उसमें राशियों की इकाई हमेशा क्या होनी चाहिए? समान होनी चाहिए, ठीक है। और इकाई समान होनी चाहिए तो बताओ दो क्विंटल में कितने किलोग्राम होते हैं? आपको पता होना चाहिए कि एक क्विंटल में कितने किलोग्राम होते हैं। एक क्विंटल में 100 किलो होते हैं, होते हैं कि नहीं होते हैं बताओ? एक किलो में, एक क्विंटल में कितने किलो होते हैं? 100 किलो होते हैं, ठीक है। और एक किलोग्राम में कितना ग्राम होता है? एक किलोग्राम में कितना ग्राम होता है? एक हजार ग्राम होता है। एक किलोग्राम में कितना ग्राम होता है? एक हजार ग्राम होता है, ठीक है। तो देखिएगा दो क्विंटल में कितने किलो होंगे, तो मैं चेक करना चाहूंगा दो क्विंटल में किलो होंगे, दो इंटू सौ कर दूंगा तो दो सौ किलो आ जाएंगे, और नीचे कितना किलो है? ढाई किलो, और इंटू क्या कर दो, सौ कर दो, ये क्या आ जाएगा? प्रतिशत में वैल्यू आपके पास में आ जाएगा, ठीक है। तो इसको आप सोल्व करके देखिएगा, देखें इसका रिजल्ट क्या आने वाला है। तो अपन सोल्व करते हैं, देखो चलो सोल्व कर लेते हैं इसको। मुझे बताइएगा 200 बट्टे कितना है, 2.5 इंटू क्या कर दूं, 100। आपको एक बात का पता होना चाहिए कि नीचे से यदि दशमलव अपन हटाएंगे तो ऊपर एक के आगे एक जीरो आ जाएगा, इसका मतलब 10 से गुणा करना होता है और ऊपर से कोई दशमलव हटाते हो तो दाईं तरफ से जितने अंक छोड़ के दशमलव है उतने नीचे एक के आगे क्या लगते हैं, जीरो लगते हैं, ठीक है। और 25 का भाग बताइएगा 200 में कितनी बार जाएगा, 25 8 200 होता है, ठीक है। तो 8 को यदि आप 1000 से गुणा करोगे तो बताओ वैल्यू कितनी आएगी, 8000, और प्रतिशत में कितना आएगा, 8000 प्रतिशत। क्योंकि सीधी सीधी बात है वो 2 क्विंटल 2.5 किलोग्राम का 80 गुणा है और 80 गुणा है तो प्रतिशत में वैल्यू कितनी आएगी, 8000 प्रतिशत वैल्यू आ जाएगी। तो अपन एक चर्चा और कर लेते हैं यहाँ पे, क्या प्रतिशत की वैल्यू 100 से बड़ी हो सकती है क्या? बिल्कुल प्रतिशत की वैल्यू 100 से बड़ी हो सकती है। मैंने आपको बताया भी होगा कि किसी भिन्न का अंश यदि बड़ा है और हर यदि छोटा है तो प्रतिशत में जो मान निकालोगे उसका वो हमेशा 100 से ही बड़ा आएगा, ठीक है। हाँ ये बात अलग है कि प्राप्तांक और पूर्णांकों का जो प्रतिशत निकाला जाता है वो 100 से बड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि किसी के भी प्राप्तांक पूर्णांक से ज्यादा नहीं आ सकते। जैसे मैं चर्चा कर लेता हूं, किसी छात्र के 10 में से 8 नंबर आए हैं तो प्रतिशत निकालोगे तब तो कितना प्रतिशत आएगा, 80 प्रतिशत ही आएगा, ठीक है। लेकिन यदि आपको कोई ये कह दे किलो साहब ये कितना प्रतिशत है, तीन बटा दो इंटू सौ, अब आपको पता है यदि अंश यदि बड़ा है हर से तो प्रतिशत का मान भी सौ से बड़ा होगा। क्यों? क्योंकि सौ से सौ को दो से डिवाइड करोगे पचास का तीन गुना कितना होगा, डेढ़ सौ प्रतिशत। प्रतिशत का मान सौ से बड़ा आ सकता है, ठीक है। तो अंश यदि इनको बोल सकते हैं अपन, जो जो अनुचित विनय होती है उनका प्रतिशत में वैल्यू सौ से बड़ा आता है, ठीक है। और जो जो उचित विनय होती है उनका प्रतिशत में वैल्यू क्या आता है, सौ से कम आता है, ठीक है। नेक्स्ट अपन चर्चा करते हैं अगले क्वेश्चन से संबंधित। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, पचास का कितना प्रतिशत दो सही एक बटा चार प्लस एक बटा चार है। देखो ये आपकी पटवार में क्वेश्चन आ चुका है इस टाइप का, ठीक है। सेम एज it is यही क्वेश्चन आपको मिलेगा पटवार भर्ती में, इस टाइप का क्वेश्चन ये आ चुका है। पचास का कितना प्रतिशत दो सही एक बटा चार प्लस एक बटा चार है, ये 2013 पटवार में आ चुका है, ठीक है। किसमें आया है ये, पटवार भर्ती 2013 में। मैंने कहा था एक क्वेश्चन प्रतिशत निकालने से संबंधित हर बार पूछा जा चुका है, तो मैं चर्चा करता हूं कि 50 का कितना प्रतिशत दो सही एक बटा चार प्लस एक बटा चार है, तो इसकी चर्चा कर लेता हूं मैं। तो 50 के लिए ये कितना प्रतिशत है, तो नीचे तो आएगा 50 और कोण है दो सही एक बटा चार प्लस एक बटा चार इंटू क्या कर दो सौ। अब डिपेंड करता है आप कितना जल्दी सोल्व कर लेते हो, ठीक है।
देखिएगा मैं सिंपल फ्रैक्शन बना के ही इनको सोल्व कर लेता हूं। चार दूनी आठ और एक नौ बट्टे चार हो जाएगा, ये नौ बट्टे चार प्लस एक बटा चार बट्टे कितना है पचास इंटू क्या कर दो सौ कर दो, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, चार अगर एलसीएम ले लूंगा तो नौ और एक कितना हो जाएगा दस, तो ऊपर तो आ गया दस, नीचे ये चार जो नीचे वो करेगा, चार को पचास से गुणा करोगे कितना आएगा दो सौ, इंटू क्या कर दूं सौ कर दूं, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा और दो का भाग दस में कितनी बार पांच बार, तो वैल्यू कितनी आ गई पांच प्रतिशत आ गई। कुल मिला के इस फ्रैक्शन को ऐड करनी है आपको, ठीक है, और ऐड करोगे तो आपके पास में वैल्यू क्या आएगी, एक बार और सिंपली समझ सकते हो आप, चार दूनी आठ और एक नौ बट्टे चार आ गया प्लस एक बटा चार, ठीक है। चार अगर एलसीएम ले लोगे तो नौ और एक कितना हो जाएगा ऊपर तो दस, और जो चार है वो नीचे आएगा तो पचास से चार गुना होगा तो कितना आएगा दो सौ, और इंटू सौ आपका पढ़ाई है, दो जीरो से दो जीरो और दो का भाग पांच बार चला गया, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, ptwar में हर बार एक क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा चुका है कि ये इसका कितना प्रतिशत होगा, ठीक है। नेक्स्ट अपन चर्चा करते हैं अगले क्वेश्चन से संबंधित। अगला क्वेश्चन है आधा प्रतिशत का मान दशमलव भिन्न से भिन्न में क्या होगा। देखो ptwar भर्ती 2011 में आधा प्रतिशत का मान, प्रतिशत को आपको साधारण भिन्न में कन्वर्ट करनी है, अगर साधारण भिन्न में कन्वर्ट कर लोगे तो दशमलव भिन्न एज it is आपके पास में प्राप्त हो जाएगी। तो बताइएगा प्रतिशत को तोड़ूंगा तो बट्टे सौ लगेगा, एक बट्टा दो बट्टे कितना सौ, ठीक है। हाँ जी बताइएगा, एक बटा नौ दो को जीरो पॉइंट पांच बोलते हैं और बट्टे कितना सौ, बताइएगा। अब आपके पास में ऊपर पॉइंट पांच है, ठीक है, नीचे सौ है, अगर सौ से डिवाइड करोगे, सौ से क्या करोगे डिवाइड करोगे आप, तो दशमलव है ना वो दाईं तरफ से और बाईं तरफ खिसकेगा और दो जीरो और आ जाएंगे, पांच है जीरो जीरो और ये दशमलव आपका लग गया, ठीक है। तो इसको आप बोल सकते हो दशमलव जीरो जीरो फाइव या zero point zero zero five, इसका कौन सा आंसर हो जाएगा, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है इस संबंधित क्वेश्चन होगा, ठीक है। नेक्स्ट अपना दस नंबर क्वेश्चन क्या है, देखो ये ptwar में आ चुका है, पिछली बार ही ये क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से संबंधित चर्चा कर लेते हैं अपन कि इसका प्रतिशत में मान कितना होगा। पचहत्तर एम एल डेढ़ लीटर का कितना प्रतिशत होगा, ठीक है। तो मैं ऊपर तो लिख लेता हूं पचहत्तर M L, seventy five M L किसका, डेढ़ लीटर का, एक पॉइंट पांच लीटर इंटू क्या कर दूं सौ कर दूं, इंटू क्या कर दिया सौ। वैल्यू किस में बदल गई, प्रतिशत में बदल गई, ठीक है। जिसका प्रतिशत पूछता है वो ऊपर, एक बात ध्यान रखना, ये का इसके लगा हुआ है, इसका मतलब ये कंसेप्ट मत बनाने ला, ये ये क्या पूछना चाहता है कि 75 एम एल, पचहत्तर एम एल डेढ़ लीटर का कितना परसेंट है, परसेंट कौन है, 75 एम एल है, किसका है, डेढ़ लीटर का, इंटू सौ। अब एक बात और ध्यान रखनी है आपको, जनरली आप लीटर और ग्राम और किलोग्राम में कंफ्यूजन महसूस करते हो, आपको पता होना चाहिए एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, एक हजार ग्राम होते हैं। तो बताइएगा एक लीटर में कितना एम एल होता है, एक हजार एमएल होता है। एक लीटर में भी एक हज़ार एमएल होता है, ठीक है, और एक किलोग्राम में भी एक हज़ार ग्राम होता है, ठीक है। तो देखिएगा आपके पास में ऊपर पचहत्तर एम एल है, नीचे 1.5 लीटर को यदि मैं एमएल में कन्वर्ट करूंगा तो बताएगा एक लीटर बराबर एक हज़ार एम एल है, तो मुझे ये बताएगा डेढ़ लीटर बराबर कितना एमएल होगा, तो डेढ़ लीटर बराबर कितना एमएल होगा, तो डेढ़ लीटर को आप किससे गुणा कर सकते हो, एक हज़ार से गुणा कर सकते हो, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एमएल में कन्वर्ट हो जाएगा। देखिएगा एक जीरो तो ये दशमलव खा जाएगा और वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास में, पंद्रह सौ एम एल। कितनी एम एल आई, पंद्रह सौ एम एल। तो नीचे मैं पंद्रह सौ एम एल लिख सकता हूं, ऊपर भी आपके पास में यूनिट एमएल है, मिलीलीटर है, इंटू क्या कर दूं, सौ। देखिएगा रेशियो में क्या होता है, सेम यूनिट होती है वो कट जाती है, क्योंकि रेशियो एग्जिस्ट ही तभी करता है जब यूनिट क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो बताइएगा दो जीरो से दो जीरो काट दूं, पंद्रह का भाग पचहत्तर में कितनी बार गया, पांच बार, तो कितना प्रतिशत आपका राइट आंसर आया, पांच प्रतिशत। फिर से देखिएगा 75 एम एल डेढ़ लीटर का कितना प्रतिशत है, ठीक है। तो डेढ़ लीटर को आपने एम एल में कन्वर्ट किया तो कितना आ गया, पंद्रह सौ एम एल आ गया, ठीक है। नेक्स्ट पंद्रह सौ एम एल है, ऊपर पचहत्तर एम एल है, इंटू सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो गया। पंद्रह का भाग पचहत्तर में कितनी बार जाता है, पांच बार जाता है, तो आपका राइट आंसर कितना हो जाएगा, पांच हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका दस नंबर क्वेश्चन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या है, दो क्वेश्चन अपन आज की क्लास में और करेंगे भिन्न से संबंधित बस, ठीक है। देखिएगा किसी भिन्न के अंश में दो सौ प्रतिशत वृद्धि तथा हर में तीन सौ प्रतिशत वृद्धि करने पर वह भिन्न एक से ही एक बटा बीस बन जाती है, तो मूल भिन्न ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिएगा बंधु ये भी आपकी पटवार में आ चुका है क्वेश्चन, ठीक है, पटवार भर्ती में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो अपन इस क्वेश्चन की भी चर्चा कर लेते हैं, ये क्वेश्चन क्या कहना चाहता है भिन्न से संबंधित, ठीक है। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन उठाया मैंने, किसी भिन्न के अंश में दो सौ प्रतिशत वृद्धि। मैंने आपको पहली क्लास में एक बात बताई होगी, आपको याद हो तो, मैंने कहा आपको कोई कहे बीस प्रतिशत वृद्धि, इसका मतलब आप कहोगे सर ओरिजिनल वैल्यू सौ होती है, ओरिजिनल वैल्यू सौ परसेंट होती है, उसमें अगर बीस परसेंट वृद्धि करोगे तो एक सौ बीस परसेंट डायरेक्ट निकाल दो, ठीक है। ओरिजिनल वैल्यू, ओरिजिनल वैल्यू सौ परसेंट होती है, ठीक है। ओरिजिनल वैल्यू कितनी परसेंट होती है, सौ परसेंट होती है, ठीक है। और ओरिजिनल वैल्यू सौ परसेंट होती है तो अगर उसमें बीस परसेंट वृद्धि कहे तो एक सौ बीस लिख दो। जैसे मैं आपको कहना चाहता हूं बीस प्रतिशत वृद्धि, बीस प्रतिशत वृद्धि का मतलब एक सौ बीस परसेंट। मैं कहूं आपको दस प्रतिशत वृद्धि तो आप कहोगे सर एक सौ दस प्रतिशत। मैं कहूं आपको कि नब्बे प्रतिशत वृद्धि तो नब्बे प्रतिशत वृद्धि का मतलब एक सौ नब्बे परसेंट निकाल दो आप, ठीक है। और एक साथ में चर्चा और कर लेते हैं कि सत्तर प्रतिशत कमी, सत्तर प्रतिशत कमी, सत्तर प्रतिशत कमी का मतलब होता है बच जाएगा कितना, तीस प्रतिशत। तो ये आपको दो, दो ही बात ध्यान रखनी है। ओरिजिनल वैल्यू हंड्रेड परसेंट होती है, वृद्धि बोले तो एक सौ बीस, बीस बढ़ाए तो दस बढ़ाए तो एक सौ दस, नब्बे बढ़ाए तो एक सौ नब्बे, सौ बढ़ाए तो दो सौ, तीन सौ बढ़ाए तो चार सौ, क्योंकि ओरिजिनल वैल्यू में सौ ऐड करके बोलना है अपन को, ठीक है। ये डायरेक्ट अप्रोच होती है। बेसिक कंसेप्ट तो आपको इसने मैंने आपको पिछली क्लास में बताए थे क्या होते हैं इसके, ठीक है। तो नेक्स्ट अपन चर्चा कर लेते हैं कि किसी भिन्न के अंश में दो सौ प्रतिशत वृद्धि तथा हर में तीन सौ प्रतिशत वृद्धि करने पर यह बन जाती है। तो मैं मान लेता हूं, माना मूल भिन्न, माना मूल भिन्न हमारी ओरिजिनल फ्रैक्शन क्या थी, एक्स बटे वाई, क्योंकि भिन्न में एक अंश होता है और एक हर। अंश में दो सौ प्रतिशत वृद्धि, तो मैं अंश अक्ष का सीधा कितना प्रतिशत निकालूंगा, तीन सौ प्रतिशत। कितना प्रतिशत निकालूंगा, तीन सौ, क्योंकि इसमें क्या शामिल है, दो सौ प्रतिशत वृद्धि, और दो सौ प्रतिशत वृद्धि का मतलब कितना होता है, तीन सौ प्रतिशत होता है, ठीक है। इसी प्रकार से हर में तीन सौ प्रतिशत वृद्धि बोल रहा है अगला, ठीक है, तो ये हर वाई लिया और इसमें तीन सौ प्रतिशत वृद्धि बोल रहा है, तो तीन सौ प्रतिशत वृद्धि के बारे में जरा चर्चा कीजिएगा, ये चार सौ परसेंट हो सकता है कि नहीं हो सकता है? भाई जब दस परसेंट वृद्धि ही एक सौ दस होता है तो बीस प्रतिशत वृद्धि एक सौ बीस होता है, और तीन सौ प्रतिशत वृद्धि कितना हो जाता है, चार सौ प्रतिशत। अगर आपको कहे कि सात सौ प्रतिशत वृद्धि तो सौ तो ओरिजिनल और सात सौ और ऐड हो जाएगा, टोटल कितना हो जाएगा, आठ सौ हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहां चार सौ प्रतिशत निकाल देता हूं सीधा हर का, ठीक है। अंश को बढ़ा दिया है मैंने, हर को भी बढ़ा दिया है, अंश को कितना कर दिया, तीन सौ प्रतिशत। क्यों भाई, दो सौ प्रतिशत ही बोला था इसने तो, तो दो सौ प्रतिशत तो वृद्धि बोला है, ओरिजिनल वैल्यू भी शामिल होगी, तो बिन बन गई आपकी एक सही एक बट्टा बीस। जरा चेक कीजिएगा, सेम एज it is यही क्वेश्चन था, मिलान कर लीजिएगा, एक सही एक बटा बीस, एक सही एक बटा बीस। चूंकि आपको पता है कि अगर प्रतिशत के लिए नीचे बट्टे सौ आएगा तो ये दोनों प्रतिशत कट जाएंगे और जीरो से जीरो कट जाएगा, ये आ गया तीन अक्स बट्टे चार वाई बराबर बीस को एक से गुणा करो बीस और एक ऐड करो कितना, इक्कीस बट्टे कितना, बीस। अब देखिएगा और इनको सिंप्लीफाई कर लो, तीन का भाग इक्कीस में ऊपर का ऊपर कितनी बार, सात बार, और चार का भाग बीस में कितनी बार, पांच बार, तो अक्स बट्टे वाई बराबर आ गया सात बट्टे पांच। ये आपके पास में मूल फ्रैक्शन ओरिजिनल वैल्यू आपकी क्या थी, अक्स बटा वाई, जो कि कितनी प्राप्त हो गई, सात बटे पांच प्राप्त हो गई, जो कि कौन से आंसर में है, दो नंबर में, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन और चर्चा कर लेते हैं अपन, और लास्ट क्वेश्चन अपना क्या रहेगा देखिएगा जरा चर्चा करते हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारा है, किसी भिन्न के अंश में बीस प्रतिशत वृद्धि और हर में तीस प्रतिशत कमी करवाने को बोल रहा है अगला, ठीक है। तो परिणामी भिन्न 84 डिवाइडेड By 63 प्राप्त होती है या चौरासी बट्टे तिरसठ प्राप्त होती है, तो मूल भिन्न ज्ञात करनी है।
तो मैं मूल भिन्न क्या मान लेता हूं, एक्स बट्टा वाई। एक्स बट्टा वाई हमने क्या किया है, माना है, ए बट्टा बी भी मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और एक्स बट्टे वाई जो मूल भिन्न आपकी है, इसके अंश में, अंश में 20% वृद्धि बोल रहा है, तो फिर वही बात आती है, पहली क्लास जरूर देख लेना। देखो अगर फ्रैक्शन प्रतिशत में और अगर आपने वृद्धि कमी का कंसेप्ट समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपके, ठीक है। 20% वृद्धि तो एक्स इंटू एक सौ बीस प्रतिशत और हर में 30% कमी तो y इंटू सत्तर प्रतिशत बराबर कितना आ गया आपके पास में, देखो चौरासी बट्टे तिरसठ तो एटी फोर बट्टे कितना सिक्सटी थ्री। चूंकि आपको पता है प्रतिशत ऊपर नीचे क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, और जीरो से क्या काट सकता हूं, जीरो काट सकता हूं, ठीक है। बताइएगा बारह का भाग है, या मैं इसको लिख सकता हूं बारह अक्स बटे सात वाई बराबर कितना, चौरासी बटे तिरसठ। बताओ सात का भाग तिरसठ में कितनी बार, नौ बार, और बारह का भाग चौरासी में कितनी बार, सात बार। तो एक्स बटे वाई बराबर हमारे पास में आ गया सात बटे नौ, और एक्स बटे वाई हमारे पास में क्या था, मूल भिन्न थी जो हमने मानी थी, और उसका मान कितना आ गया, सात बटे नौ आ गया, जो कि कौन से आंसर में है, चार नंबर क्वेश्चन आंसर में आपको मिलेगा, ठीक है। ठीक है, तो दोस्तों नेक्स्ट क्लास में अपन इससे अगले कंसेप्ट के बारे में चर्चा करेंगे। Okay, thank you.